नमस्कार दोस्तों गेश्ट से 247 के एक उनी वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो देखिए मैंने पिछले वीडियो के अंदर अपने जो भी आने वाली वेकेंसी यह राजस्तान की उनके बारे में यहां पर डेस्क्रस किया था तो आप सभी लोगों यह बहुत सारे आने वाला हूं इस वीडियो के अंदर के जो वेकेंसी आने वाली है राजस्तान के अंदर बहुत सारी आने वाली है पहली बात यह है बहुत सारी वेकेंसी आने वाली है अलग-अलग विभाग के अंदर आने वाली है जिसकी पूरी जो डिटेल है वो अपने पिछले वीड की भी है वो आपका जल्दी उस चीज का solution हो जाएगा और आपकी जो vacancies है वो आपके लिहाँ पे खुल जाएगी तो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंतर समझाने वाला हूं वीडियो के अंतर पुरा देखीगा तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो मा आकर बढ़ने से पहले आपको महत्वपूर्ण जानकारी दिना चाओंगा दुरीना आपके लिए लेकर आया है banking foundation badge जिसमें आपको मिलेगी सब्भी subject की live plus recorded classes अंशुल सच के साथ आप इन courses को join कर सकते हैं तीन महीनों के लिए 499 रुपे में 6 महीनों के लिए 799 रुपे में 1 साल के लिए 1199 र जाएगा अधिक जानकारी के लिए दिएगे help line नमरी पे contact कर सकते हैं तो देकि one by one करके एक चीज़ यहां पर discuss कर लेंगे उससे पहले अगर आपको कोई भी personal doubt आता आप मुझे facebook, instagram, whatsapp यहां पर पूल सकते हो सभी के लिए वीडियो को description में है और कोई पीडिये पकर है जो म अपने रचसान सरकार है, उन्होंने कुछ दिन पहले हमारे अशोग अपने और गोशना के पहले कुछ दिन पहले पहले कुछ समय फेले अपर एश लिमेट के इंदर रजासान के जो सभी vacancies है उनको अपर एश लिमेट में दो वर्ष की चूट यहां पे लिए जएगी आप उसका फो जो final estimate है कि वो कब तक लागू हो जाएगा दो वर्ष वाला जैसे ही वहाँ से वो final होता है उसके बाद जो भरतियां आटकी है वो आपकी final होगी तो वो जो दो वर्ष की छूट देने का वादा किया था उसके बारे में update है अब क्योंकि वो आपका clear होने वाला है तो अगले week में राज्यपाल से अनुमदन होने के बाद कार में विभाब द्वारा आदेश जारी हो जाएंगे यानि कि अगले week तक बोला गया है तो अगला week भी अगर थोड़ा और अगर इसको delay कर लेते हैं तो यह मान सकते हैं कि सप्टेंबर में कम से काम यह सीज़ का यहां नहीं आ रही है क्योंकि उनका कहना यह है जो भी विभाग भरतियां करवाती है जैसे कि RSM SSB, RPSC है और भी विभाग जो भरतियां करवाता है वो यह कह रहा है कि जैसे ही दो वर्ष की छूट मिल जाएगी हमें फॉर्म फिर से reopen करने पड़ जाएंगे और उसी को चलते हम इसको डीले कर लेंगे जल्से जल्द आपका दो वर्ष का जो नोटिस है वो आजाए और हम आपके फॉर्म ओपन कर दे तकि आप एक बार में ही फॉर्म भर पाओ दो बार उसको ना बरना पड़े यानि कि फॉर्म रियोपन ना करना पड़े कहने के बाद यह है तो यह जो डेट है उसको कोई बदलाव नहीं होगा अब तयारी अपने उसे हिसाब से कर सकते हैं अगर फॉर्म रियोपन होते भी है तो कोई चिंटा करने की बात नहीं है अब देखिए दो वर्ष की चूट देने के मामले में बहुत सारी भरतिया अटके विए वो कौन-कौन सी है अ अब आपर-आज लिमेट में दो वर्ष की चूट क्यों दी जा रही है देखिए कोरोना की वजए से ब्हुत साल में कोई भरतिया नहीं आई ती तो उसी चीज़ को लेते हुए मुकिए मंतिया अशोक गैलो जी ने एक होशना कि थी कि आप पर रिंट MARK में दो वर्ष की अब देखें CET के बारे में जो तमाम अफवाय चल रही है न वो इस दो वर्ष के जूट के बाद में खुल जाएगी तो अगर CET अपलाए हो जाता है CET लगो हो जाता है तो बहुत सारी ऐसी बट्टिया हैं जो CET के अंदर आने वाली हैं उन सभी के फॉर्म भी आपके ऊपन हो जाएंगे CET के बाद में CHO, साइग रेडियोग्राफर, लैब टेक्निशियन, इनके कितने पद आने वाले हैं यह मैंने अपने थमनेल पे लिग दिये हैं साधी साथ पिछली वीडियो में सबी के बता दिये हैं कि किसके कितने पद आने वाले हैं अगर आपको डीटेल में जानना है पिछला वाला वीडियो अराम से जाके देखो हर एक बढ़तियों के बारे में मैंने आपको डीटेल में बता रखा है साइक रेडियोग्राफर है लैब टेकनीशियन है आरेसम एससबी के द्वारा आईजित की जाने वाले लगबग 10-15,000 पदों के बात की जारी कि इतने पदों पर यह वेकिंसी आपके आने वाली है नेक्स आम बात करते हैं कनिश्ट लेखा कार ठीक है आपके जो जूनियर अकाउंटेंट है पिछले वीडियो में मैंने यह बताया था लेकिन कमेंट में काफी लोग ने पूछा था कि जूनियर अकाउंटेंट क्यों ने आ रही है मैंने यह हिंदी में लिख दिया था ठीक है तो जूनियर अकाउंटेंट है इसके 1913 पदों के तो बात हो दिये ज्यादा बढ़ने की चांसे से 4-5,000 पद हो सकते हैं उसके अलबा राजसान पुलिस कॉंस्टेबल ये भी आपके अटकीवी ये क्यों उटकीवी है ये अटकीवी आपके CET की वज़े से के CET के अंदर इसको लिया था CET का कोई निस्तारेंड हुआ नहीं है तो इसका भी अभी तक हुआ नहीं है इसके अलबा सब इंस्पेक्टर ठीक है सब इंस्पेक्टर का हो गया फार्मासेज, नर्स डेज, टू, ए-ए-ए-न-म, महीला सुपरवाईजर के बारे में पिसले वीडियो में बहुत सारे कमेंट आयते तो उसके देखिए, अभी तक हल फिलल को न्यूज नहीं चल रही है लेकिन आएगी जरूर वेकिंसी इतना जरूर है इस साल आपके आजाएगी वेकिंसी और अगले साल इसका एक्जाम होगा जरूर नहीं होगा महिला सूपरवाईजर के मैं आपको पहले ही बता देता हूँ महिलासूपरवाईजर के एगर पूस्ट के बाध करें कीतने पधों पर है ये पिछले वीडियो में नहीं बता है तही Clay बधों आपको बता रहा हूँ पिछली बार भी भहत ज़ादा पर नहीं ते लगबगा कि muscular फे करीबां पर थे तो इस बार भी बहुत ज़ादा पर नहीं होंगे लेकिन क्वेकिंशी है बात करते हैं से और आरे आरेस भटी ऐसकर ये भी चीजैंसारी बट्तियां ये दूय इसकी चूट के कारण अटकी हुए है लेकिन आरो यो और एयन ठीक है रेविन्य ओफिसर एक्जिकुटी ओफिसर और एसिस्टेंट इंजिनियर इनके आपकी वेकिंसी आचुके आपके फॉर्म ओपन हो चुके हैं और तो काफी दोस्त यहां पर यह बुसे कि तो क्या इसमें फॉर्म रियॉपन होंगे तो देखिए इसके एक्जाम रेट बहुत दूर है एक्जाम रेट पे इसका कोई इसर नहीं पड़ेगा ठीक है दो वर्श के चूट मिलती भी इस नहीं मिलेगी तो जल से जल इस चीज के बारे में यहां पर पूरा डिटेल में वीडियो बना दूँगा जैसे ही अगले वीक या उस से अगले वीक में यह फाइनल हो जाता है कि दो वर्श की चूट का एक ऑफिशल नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो उसके बाद आपक पसंद आए तो वीडियो को लाइक एडमेंटर चे जुरूर करें तो दोस्तों जानेवाद मिलते रहें एक वीडियो में